दोस्तों, सक्सेस के लिए दो चीजें बहुत जरूरी हैं, एक है आइडिया और दूसरा कितनी शिद्दत से आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो परसिवियरेंस, परसिवियरेंस और सिर्फ परसिवियरेंस यानी दृढ़ता है जो आपको आपके बिजनेस को सक्सेसफुल बना सकती है। अब कई लोग होते हैं जिनमें काम करने की ख्वाहिश तो होती है, कुछ बड़ा करने की जिद भी होती है, यहाँ तक कि थोड़ा बहुत पैसा भी है जो उन्होंने बचा के रखा है, लेकिन उन्हें पता ही नहीं होता कि उस पैसे का करें क्या, कहाँ लगाएं, किन लोगों के साथ काम करें, कहाँ शुरुआत करें। तो हमने ये सारे सवालों को निचोड़ कर अपना कोर्स तैयार किया है जिसका नाम है 25 business ideas under 3 lakhs। मैं हूं समृद्धि ग्रोवर, प्रोफेसर बड़ा बिजनेस, और अगर आप एक एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं, कोई स्टार्टअप आइडिया ढूंढ रहे हैं, then this course is for you, क्योंकि कम लागत में हम बता रहे हैं कुछ फुल प्रूफ business ideas और कैसे आप अपनी एंटरप्रेन्योरियल जर्नी की शुरुआत कर सकते हैं। इस कोर्स में हमने जो आइडियाज आपको बताए हैं वो हैं ब्लॉगिंग से रिलेटेड, कंटेंट राइटिंग से रिलेटेड, घोस्ट राइटिंग से रिलेटेड, प्ले स्कूल क्रैश कैसे शुरू करना है, अकाउंट कीपिंग आप कैसे कर सकते हैं लोगों के लिए, इंटीरियर डिजाइनिंग एक अच्छा आइडिया है, कोचिंग क्लासेस आप कैसे शुरू कर सकते हैं, बेकरी बिजनेस आप घर से कैसे कर सकते हो, टिफिन सर्विस कैसे शुरू हो सकता है, सैलून कैसे शुरू हो सकता है, एलईडी लाइट मैन्युफैक्चरिंग कैसे होती है, फ्रेंचाइज बेस्ड बिजनेसेस में आप कैसे हिस्सा ले सकते हैं, टी शर्ट प्रिंटिंग आप कैसे शुरू कर सकते हैं, गिफ्ट शॉप खोलना, सोप मेकिंग बिजनेस कैसे होता है, रिफर्बिश आइटम्स कैसे आप बेच सकते हैं, फोटोग्राफी आप कैसे कर सकते हैं, इवेंट्स की जो फोटोग्राफी आजकल बहुत चल रही है, डीजे बिजनेस आप कैसे शुरू कर सकते हैं। तो इन business ideas से जुड़े ना हमने फाइनेंसेस की बात की है, कॉस्ट की बात की है, आरओआई कैसा होगा, लोकेशन कैसी होनी चाहिए, इक्विपमेंट कैसा होना चाहिए, रॉ मटेरियल आपको क्या-क्या चाहिए होगा, ट्रेनिंग कैसी आपको देनी है, मार्केट में बिजनेस के स्टेटिस्टिक्स क्या है, इसका ग्रोथ का स्कोप क्या है, मैन पावर की रिक्वायरमेंट क्या होती है, मार्केटिंग आपको कितनी कब कब करनी है, ये सब पॉइंटर्स जो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एक बिजनेस प्लान बनाने के लिए, एक बिजनेस का जो कहते हैं ना फोरकास्ट करने के लिए, ये सब हमने आपको समझाए हैं। जिसका मतलब है कि आपको ना सिर्फ आइडिया दिया जाएगा बल्कि उस आइडिया को शुरू से लेकर एग्जीक्यूट कैसे करना है, इसकी पूरी जर्नी आपको हमारी इस वीडियो में हमने बताई है। हाथ में बिजनेस का एक ब्लूप्रिंट देंगे और अगर आप ईमानदारी से अपने लिए कोई business idea चुनते हैं तो आपकी सफलता की कहानी किसी दिन हम खुद सुनाएंगे। तो ये तो बात हुई कि हम business idea आपको किस तरह के देने वाले हैं, लेकिन इन business ideas के अलावा भी इस कोर्स में बहुत कुछ आपके लिए है जिसमें हमने आपको बताया है कि कोई business idea पसंद आने पर आपको इन्वेस्टमेंट से पहले क्या करना होगा, उस आइडिया को इवैल्यूएट कैसे करना है, उसकी हमने आपको टिप्स दी हैं।
आ, कैसे आप जान सकते हैं कि कोई बिजनेस होगा हिट या फ्लॉप, इसके लिए हमने एक चेकलिस्ट तैयार की है। इसके साथ आप आसानी से जान जाएंगे कि क्या होगा बिजनेस का अंजाम, और हमारे business idea से जुड़ी कुछ सक्सेस स्टोरीज के बारे में भी हमने आपको बताया है। तो ये तो बात हुई इस कोर्स की। तो हमारी इस लर्निंग से आप शुरू कर सकते हैं अपने एंटरप्रेन्योर बनने का सफ़र, और ये आपके लिए काम करेगा एक गाइड की तरह जो आपको बता सकेगा कि आप क्या बिजनेस में एंटर कर सकते हो। हम तो हमेशा ही कहते हैं भाई learning is equal to earning, तो लर्निंग करो और अपनी अर्निंग बढ़ाओ। तो इस वीडियो को ध्यान से देखने के लिए और इसके दिए गए आइडियाज़ को एटलीस्ट सोच विचार और इम्प्लीमेंटेशन की स्टेज तक पहुंचाने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।